नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गंगर और स्वागत है आपका ऊटो मोबिल ग्यान बाय गंगर यानि की A.G.B.G की एक और वीडियो में आज की वीडियो में हम बात करने वाले क्या आग है अब यह question mirror को बहुत आया है लेकिन actual में term देखा जाए तो reserve में गाड़ी कितना fuel रखती है ऐसा कोई चीज होती नहीं है गाड़ी जो car होती है वो reserve में कुछ रखती है ऐसा कोई term वगरा कुछ नहीं होना चीए लेकिन हमारे क्या हम आम तोर पे bike से चलाना सीखे हैं गाड़िय दो लेटर डेट दो तीन लेटर जो भी है वो reserve में आता है हमें पता चल जाता है कि अब यह तीन लेटर पेटरल बचा है और कितनी गाड़ी चलेगी वो अंदाजा लग जाता है लेकिन car जो है वो mostly अभी तो कुछ बहुत एक limited cars होगी जो कि कार्ब्रेटर चल रहे होगी mostly car जो है कोई अपनों car जो है कोई indication नहीं देगी company उसको इससाब से बनाएगी fuel खतम होगया तब आपको बता चल रहा है ऐसा नहीं है हमें proper एक warning fuel की हमेशा शो करता है orange color की एक light हमेशा हर एक car के dashboard बोलो या instrument cluster बोलते हो या MID होती है वहाँ पे आपको दिखती है ठीक है अभी यह low fuel की warning जो है चलो मैं आपको i20 से थोड़ा करके बताता हूं लेकिन आपको यह भी बताऊंगा कि मैंने तीन ऐसी गाडिया है जुस पे पूरी तरीके से जो है पेट्रोल चूस के धिक लिया है कि मतलब कितना आता है i20 इसी में जिसमें वैठा हूं एक jazz में और एक बार म फ्यूल जो है खतम हो गया तब जाके मैंने नोटिस किया कि कितना फ्यूल जो है वह लाइट जलने के बाद चलती है तो अभी आपको दिखाता हूं मैं याँ पर आपके लिए जूम अभी ऐखती है तो अब आप नोटिस करो देखो यहाँ पर यह लाइट जलरी है फ्यूल बदा रहे है कि फ्यूल कम है और यहाँ पर एक बार दिख रहा है ठीक है लेकिन आइक तो मेरी यह आदत है जब भी यह लाइट ऑन होती है तो मैं टरफ में डिशन ज़ीलोन पर और ज्यादा fuel कमोगा तो यह बार ब्लिंग करेंगा, लेकिन इसका मदब यह नहीं यह बार ब्लिंग किया तो फिर गाड़ी जो है वह आपकी बंद हो जाएगी वहीं पे, ऐसा नहीं, उसके बाद भी fuel होता है, तो कितना fuel होता है, उसकी हम बात करते हैं, एक बार में इसको, focus को पर चुछ लेता हूं तो कितना फ्यूल होता है उसकी भी हम बात कर लेते हैं देखो आइटवन्टी जब मैंने पूरी तरीके से बंद हुई थी तो 49 किलोमेटर के आसपा चली थी 49 या 52 मैं डिकाल नहीं कर पा रहा हूं तो 49 या 52 किलोमेटर चली थी तो इसका मतलब क्या मानूँ के कितना फ्यूल बचा उसमें क्या पता गाड़ी क्या माईलिस देरी थी उस टाइम क्या पता चल रहा है सही बात है ना लेकिन मा आपको एक अंदाजा दे देता हूं आइटवन्टी जैस और इनोवा तीनों को जब मैंने पूरा चलाया पूरा देखा एक 60 किलोमेटर के आसपास चली एक जो है 42 के आसपास चली ये 52 के आसपास चली तो उससे मुझे एक चीज़ पता चली कि लगबग 10% के आसपास 8 से 12% के आसपास जो टैंक केपिसिटी होती है फ्यूल जो है लाइट रिजर्व में दिखाता है मतलब लाइट जलने के पाद उतना फ्यूल बसता है तो मेरी आईटवन्टी का टैंक केपिसिटी है 45 लीटर और मेरे को लगबग 4-5 लेटर पेटरोल बसता है तो वो लाइट दिख जाती है यह मैंने एस्टीमेट लगाया आप तक जितना भी हो है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पेटरोल आपकी गाड़ी मतलब जैसे 5 लेटर पूरा होते एकदम से बंद होगी आपको और कोई इंडिकेशन नहीं होगा गाड़ी बहुत स्मार्ट होती है आपको इंडिकेशन देती है एक तरीके से कि पेटरोल अब जो है पूरा मतलब बहुत ही जादा खतम होने वाला है फोर एक्जामपल मैंने आई-ट्वन्टी को लगबग 47 किलोमेटर के आसपास जब चलाया था 47 या 48 किलोमेटर के आसपास हम बाइद वे तीन चार्ज देने थे और रोटस भी घराब थी तो मैं भी माइलेज उसका कब दे रही थी तो 47 चलाने के बाद में गाड़ी का फ्यूल इंजेक्शन जो है वो मेरे थ्रॉटल इंपूर्स को ले नहीं रहाता है जाने की मैं एक्सलेटर पैडल पैस कर रहा हूं लेकिन वो प्रैस का पूरा इंपूट लिंह दे रहा है वो अपने हिसाब से बहुत कम फ्यूल डाल रहा है आपको ऐसे लगता है कि आप एक्सलेटर पैडल को यूँही प्रैस कर रहे हो उससे आपको जितनी दूर ले जा सकती है गाड़ी उतना आपको ले के जाती है ये गाड़ी की एक कोशिश होती है कि भाईया आपको फ्यूल के लिए आप रस्तों में रुकना ना पड़े पेट्रोल डीजल कदम जाए रस्ते में रुकना जाओ इसलिए वो थोड़ा सा इंटेलिजेंटली अपनी तरफ से भी एफट डाल देती है और आपको अटकने नहीं देती है कहीं पे तो ये है जब भी आपकी गाड़ी बंद आपको ऐसे लगा कि फ्यूल की लाइट जो है जलने लगी है उसके बार डेफिनेटली आपकी गाड़ी में लगबग 10% फ्यूल होगा लेकिन ऐसा नहीं है कि आप 10% फ्यूल के बरोसे जालते आओ कई बार माइलेज कम जादा हो जाता है तो उससाब से आपका अंदाजा गलत हो सकता है हाँ लेकिन यह है कि जब वो फ्रोटल इंपूट कमजोर होने लग जाए उसके बाद भी गाड़ी जो है पांग शाथ दस किलोमेटर चल सकती है फ्रोटल इंपूट कमजोर होने के बाद भी क्योंकि फ्यूल जो है आप बॉटल होगे रहा में भी कैरी नहीं कर सकते हो है पेटरोल तो अलावड नहीं होता है कैरी करना तो बस हमेशा जान रहे है जैसे ही रिजर्व लाइट जले अपने हिसाब से एस्टिमेट लगा लो कि गाड़ी में लगबग 10% फ्यूल बचा है औ पर आपको कब फिल करवाना है उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी यह कई लोगों का क्विश्टन था कि रिजर्व में कितना रहती रिजर्व में रिजर्व जैसा कुछ नहीं होता है वो फ्यूल लाइट भी एक्जेक्ट काम नहीं करती है ह हो सकता है कई वार जो है आपकी गाड़ी में 10 लिटर पेटरोल हो तो भी वो दिखा रही हो के वार्निग और हो सकता है कभी कभी 3-4 लिटर बचाओ तब जाके वार्निग आए तो वो एक्जेक्ट नहीं हो सकती है बस आप वो चीज समझें हाँ यहाँ यह पर यह जरूर है